हाय फ्रेंड्स, मैं हूं dr musharraf husain और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हार्ट अटैक के बारे में। हार्ट अटैक के बहुत सारे कारण हैं, चाहे वो स्मोकिंग हो, चाहे मोटापा हो, चाहे बहुत ज़्यादा चिकना भोजन करना हो, मीठा भोजन करना हो या बहुत ज़्यादा नमक वाला भोजन करना हो। सबके कारण आपका जो आर्टरीज़ हैं, जो हार्ट को ब्लड सप्लाई लेके जाते हैं, जिनको coronary arteries कहते हैं, उनमें जब ब्लॉकेज हो जाता है तो इस कंडीशन को हार्ट अटैक कहा जाता है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हार्ट अटैक होता कैसे है। तो हमने जितने भी इन कारणों की बात की उन सबका अल्टीमेट जो रिजल्ट निकलता है वो होता है coronary arteries का ब्लॉक हो जाना। और ब्लॉकेज कैसे होता है, जैसे आप देख पा रहे होंगे कि जब भी आप लगातार स्मोकिंग करते हैं तो उसकी वजह से कुछ प्लाक्स जो है वो आर्टरी के अंदर इकट्ठा होने लगते हैं, या अगर आप बहुत ज़्यादा चिकना भोजन खाते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, आपका सेडेंटरी lifestyle है या कोई जेनेटिक हिस्ट्री भी हो सकती है, तो उसके कारण आपकी आर्टरीज़ के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है और धीरे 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 करके आपकी जो आर्टरीज़ हैं उसको वो नैरो बना देता है। जब तक ब्लड सप्लाई कंटिन्यू रहती है तब तक मरीज़ को थोड़ा बहुत कभी कभार डिस्कम्फर्ट हो सकता है, लेकिन जिस दिन ये ब्लड सप्लाई बहुत ज़्यादा कम हो जाती है या रुक जाती है, इस कंडीशन को हार्ट अटैक कहा जाता है। उस समय हार्ट की मसल्स को ब्लड नहीं पहुंचता, जिसके कारण हार्ट की मसल्स डेड होने लगती हैं। मरीज़ को बहुत तेज छाती दर्द होता है, पसीने आ जाते हैं, सांस फूलने लगता है, मतली आने लगती है और मरीज़ बेहोश भी हो सकता है। तो ये हार्ट अटैक था। हार्ट अटैक से बचा कैसे जा सकता है? आपको हार्ट अटैक से बचने के लिए सबसे पहला ज़रूरी काम करना होगा कि स्मोकिंग को बंद करना पड़ेगा। उसके अलावा आपका जो lifestyle है उसको चेंज करना होगा। डेली कम से कम 30 मिनट का ब्रिस्क वॉकिंग ज़रूरी है आपके हार्ट की हेल्थ के लिए, और आपके खाने पीने पे आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा। आप कम नमक, कम मीठा और कम चिकना अगर भोजन करेंगे तो आप अपने आप को हार्ट अटैक के ख़तरे से बचा सकते हैं। और इससे अगली वीडियोस में हम बात करेंगे कि हार्ट अटैक के बाद वो कौन-कौन से प्रोसीजर्स हैं या टेक्निक्स हैं जिनके द्वारा मरीज़ की जान बचाई जाती है, जिनमें angiography एंड angioplasty बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो ये कैसे किए जाते हैं, पूरी डिटेल टेक्निक आप आने वाली वीडियो में देखेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, जिससे अधिकतर लोगों को इसका फ़ायदा पहुंचे। और अगर वाकई आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें, सो that आपको सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय पे मिलते रहें। Thank you.